जय श्री राधे मित्रों, हर हर महादेव। मित्रों, chanderbadni bhakti ras चैनल में आप सभी का हार्दिक स्वागत, हार्दिक अभिनंदन है और मां भगवती आद्य शक्ति आप समस्त लोगों की मनोकामनाओं को पूर्ण करें, यही मां भगवती से हमारी करबद्ध प्रार्थना है। तो मित्रों, chanderbadni bhakti ras चैनल के माध्यम से आपको समय समय अनुसार सनातन धर्म संबंधित जानकारियां अवगत कराई जाती हैं, जानकारी आपको दी जाती है। तो आजकल हम आपको मेष राशि से लेके मीन राशि के जातकों का 2023 का नववर्ष कैसा रहेगा, करियर संबंधित, स्वास्थ्य संबंधित, प्रेम संबंधित, व्यापार संबंधित, तो उस पे हम चर्चा कर रहे हैं। तो इसी कड़ी में आज हम बात करेंगे singh rashi के जातकों की और मेष, वृष, मिथुन, कर्क राशि के जातकों के का 2023 कैसा रहेगा उसके बारे में हमने आप पहले ही वीडियो बना चुके हैं। तो जो लोग उन वीडियो को नहीं देख पाए वह जरूर देखें। और आज का जो हमारा वीडियो है, हमारे वीडियो को आप अंतिम तक अवश्य देखें। जो भी आज हमसे पहली बार जुड़ रहे हैं चंद्र chanderbadni bhakti ras चैनल के माध्यम से, तो हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन का बटन जरूर दबाएं ताकि आने वाली वीडियो समय समय अनुसार आप सभी तक पहुंच सके। तो बात करेंगे आज के जो singh rashi, जो हमारे singh rashi के जो जिसपे हम चर्चा करेंगे, तो singh rashi के जातकों का 2023 का नववर्ष कैसा रहेगा उस पे हम आज बात करते हैं। तो singh rashi वाले जो जातक हैं उनके लिए नया साल 2023 सफलता लाने वाला है। यह साल singh rashi के जातकों के लिए खास तौर पर बिजनेस में जो है वह बम्पर लाभ देने वाला है। और यह धन, रिलेशनशिप, करियर, व्यापार, शिक्षा और सेहत के लिए कैसा रहेगा 2023। साथ ही कुछ मामलों में थोड़ा सा सावधान भी आपको रहना होगा। तो आइए जानते हैं कि singh rashi वालों के लिए साल 2023 जो है करियर, सेहत के क्षेत्र में कैसा रहने वाला है। तो बात करेंगे करियर और व्यापार की। तो सर्वप्रथम करियर और व्यापार की बात करेंगे तो singh rashi के जितने भी जातक हैं, भूमि और भवन पर जोर देने वाला यह वर्ष है। अस्थायित्व पर बल बना रहेगा। करियर व्यापार में साझा प्रयासों से लक्ष्य हासिल आप करेंगे। और प्रा, जो प्रारंभिक तिमाही है जनवरी, फरवरी और मार्च का जो पहला पहले तीन महीने हैं, इस महीने इन तीन महीनों में लक्ष्य साधने में आप सफल होते हुए दिख रहे हैं। शुरुआत जो है वह उम्मीद से अच्छी रहेगी और प्रशासनिक एवं साझा प्रयासों में से जुड़े जो मामले हैं वह आपके बेहतर बनेंगे। नेतृत्व क्षमता जो है वह आपका बल पाएगी। उद्योग व्यापार में नए भागीदार बनेंगे। कामकाजी योजनाएं आपके पक्ष में बनती हुई दिख रही हैं और अधिकांश कार्य जो है शीघ्रता से पूरे कर लेने पर आपका जोर रहेगा।
उत्पादक के क्षेत्र में आप बहुत ही बेहतर रहेंगे। श्रेष्ठ प्रस्ताव प्राप्त आपको होंगे। सफलता का प्रतिशत जो है वह बढ़ता हुआ दिख रहा है। संकोच आपका जो है इस वर्ष दूर होता हुआ दिख रहा है। मित्रों और समकक्षों और वरिष्ठ जनों से आपका सामंजस्य रहेगा और लाभ बढ़ाने की कोशिश आपकी होगी। साझा कार्यों में जो है आप प्रभावशाली रहेंगे। दाम्पत्य जीवन जो है आपका खुशमय रहेगा। करीबी जो है आपकी उपलब्धियों से बहुत ही प्रसन्न रहेंगे और आपको इच्छित परिणाम मिलेंगे। सकारात्मकता का स्तर जो है वह उछाल पर रहेगा और वाणिज्यिक कार्य जो है वह लंबित आपको बिल्कुल नहीं रखने हैं। उन कार्यों को पूर्ण करने का प्रयास आपको करना है। बात करेंगे अप्रैल से जून तक का महीना जो है वह कैसा रहेगा। अप्रैल से जून तक के महीने में गलतियों से आपको रहना है सावधान। तो singh rashi के जातकों का अप्रैल से जून तक का महीना जो कैसा रहेगा उस पर चर्चा करेंगे और अप्रैल से जून जून तक के महीने में गलतियों से आपको रहना है सावधान। अप्रैल से जून तक का समय जो है सजगता से आगे बढ़ने वाला है। कामकाज में चूक न होने दें और परिवर्तकों का संकेतक समय है। आर्थिक मामलों में जो है धैर्यपूर्वक आपको आगे बढ़ना है और सुधार की प्रक्रिया का सम्मान करना है। स्थान संबंधित बदलाव की संभावनाएं आपकी बढ़ती हुई दिख रही हैं और अपनों का भरोसा आपका बढ़ेगा। खान पान का स्तर जो है उसे संवार के रखना है आपने। खान पान का थोड़ा सा आपको ध्यान रखना है। अस्थायी कामकाज की स्थितियां जो हैं वह बल पाती हुई दिख रही हैं। स्वास्थ्य पर अतिरिक्त ध्यान रखने की जरूरत है। सात्विक भोजन आपने करना है और रक्तचाप और ऊर्जा प्रभाव जो है आपका प्रभावित रह सकता है। न्यायिक विषयों में जो है वह आपको सजग रहने की जरूरत है। संसाधनों में आपकी वृद्धि होगी और रिश्तों में आपका सुधार होता हुआ दिख रहा है। singh rashi के जातकों का जुलाई से और सितंबर जो है वह आर्थिक रूप से मिलेगा तरक्की, आर्थिक रूप से तरक्की मिलने का इस समय आपको अवसर दिख रहा है। तो जुलाई से लेकर सितंबर 2023 तक की तीसरी तिमाही में व्यक्तिगत प्रयासों से कार्य व्यापार का मार्ग आपका बेहतर होता हुआ दिख रहा है। आर्थिक स्थिति में भी सुधार आपका बना रहेगा। आपने थोड़ा सा आर्थिक स्थिति में संतुलन संतुलन बनाए के बना के चलना है। सुख समृद्धि में भी आपकी वृद्धि होती दुख रही, दिख रही है और दूर देश के मामले आपके बनते हुए दिख रहे हैं।
आय और व्यय जो है वह बढ़ा रहेगा। आय के साधन भी बढ़ेंगे तो खर्चे भी आपके बढ़ते हुए दिख रहे हैं। पेशेवर विषयों में प्रभावशाली आप बने रहेंगे, जिम्मेदारों का भरोसा जीतेंगे, संसाधनों में भी आपकी वृद्धि होती हुई दिख रही है और शासन मनोबल आपका जो है वह बना हुआ मनोबल आपका उच्च रहेगा। सहनशीलता पर आपको बल रखना है, सभी के संयोग से कार्य आप करेंगे और स्मार्ट वर्किंग पर आपका बल रहेगा। वैभव, धन वैभव की वृद्धि होती हुई दिख रही है। सभ्यता और संस्कार आपके संवरते हुए दिख रहे हैं। रूटीन और नियमित रूटीन से आपको नियमित चलना है, अपने जीवन में आपको रूटीन बना के रखना है। बात करेंगे अक्टूबर से दिसंबर तक का महीना कैसा रहेगा, तो अक्टूबर से दिसंबर तक चौथी तिमाही में आर्थिक वाणिज्यिक विषयों में सूझ और सलाह से आपको आगे चलना है। नकारात्मकता नजरिया, नकारात्मकता नजरिया और निर्णय कार्यगति प्रभावित आपकी रह सकती हैं, प्रभावित आपके कार्य को कर सकते हैं, इसलिए नकारात्मकता आपको बिल्कुल भी नहीं लानी है। प्रयासों को बेहतर आपने बनाए रखना है और राहु और केतु का जो राशि परिवर्तन जो है अपनों से सामंजस्य को प्रभावित कर सकता है, इसलिए थोड़ा सा ध्यान रखें। शब्दों के चयन में आपको ध्यान रखना है। समाज के लिए कम महत्व में माने जाने वाले कार्यों से दूर रहना है। समाज के लिए जो कम महत्व देते हैं ऐसे कार्यों से आपको दूर रहना है। धैर्य और ध्यान, धैर्य और संतुलन आपको बनाए रखना है। भावावेश में आपको बिल्कुल नहीं आना है और कोई निर्णय भी आपको जल्दी से जल्दबाजी में नहीं लेना है। अतिथि का सम्मान आपको करना है। रहन सहन आपका प्रभावित हो सकता है, भरोसा आपको बनाए रखना है। बात करेंगे स्वास्थ्य और परिवार की, तो अपनों का साथ और समर्थन आपके ऊपर बना रहेगा। करीबी क्षमता से अधिक मदद का भाव रखेंगे। कम से कम संयोग लेने का प्रयास करें। स्वाभिमान और जीवन स्तर को आपको ऊंचा बनाए रखने पर जोर देना है। बड़ों की अवज्ञा से आपको बचना है। गोपनीय और पाचन संस्थान से जुड़े और रोग, गोपनीय और पाचन संस्थान से जुड़े रोग जो हैं वह आपके उभर के आ सकते हैं। स्वास्थ्य के लिए यह वर्ष जो है वह मध्यम बना हुआ है। दबाव में आपको बिल्कुल नहीं आना है। खान पान की व्यवस्था आपको बेहतर बनाए रखनी है। सात्विक आचार विचार और आहार रखें। वर्ष के आरंभ में थोड़ी राहत बनी रहेगी।
अपनों की खुशी के लिए हर संभव कोशिश रखें। तनाव विवाद से बिल्कुल आपको दूर रहना है। बात करेंगे singh rashi के जातकों की प्रेम, मैत्री और शिक्षा की 2023 में कैसा रहेगा। तो रिश्तों के रिश्तों में जो है नई ऊर्जा भरने वाला यह वर्ष है। प्रेम संबंधों को बेहतर बनाए रखने का प्रयास आपने करना है। मित्रों में घनिष्ठता और विश्वास बढ़ेगा, एक दूसरे से जुड़ाव बनाए रखेंगे और शिक्षा के क्षेत्र में जो है लापरवाही करने से आपको बचना है। गुरुजनों की सीख और सलाह पर अधिकाधिक अमल आपको करना है। उचित प्रस्ताव आपको प्राप्त हो सकते हैं। मार्च अप्रैल तक विवाह इत्यादि के शुभ संयोग भी बन रहे हैं। समर्पण और संयोग आपको बनाए रखना है। बात करेंगे singh rashi के जातकों का 2023 में धर्म और अध्यात्म के बारे में भी। तो 2023 में singh rashi के जातकों का वर्ष की शुरुआत में मनोविज्ञान पर बल देने वाला समय होगा। जप, तप, ध्यान और प्राणायाम में आपको रुचि बनाए रखनी है। धर्म सम्मत कार्यों को आगे आपको बढ़ाना है और अप्रैल में अप्रैल के बाद जो है अध्यात्म के लिए समय का अभाव आप अनुभव करेंगे। अप्रैल के बाद जो है आप धर्म के लिए समय कम दे पाएंगे, जिसके कारण आप जो है थोड़ा सा समय का अभाव आपको मिलेगा और जिसके कारण थोड़ा सा आपको जो है ध्यान रखना है कि आप थोड़ा सा समय जरूर भगवान के लिए निकालें, भगवान का ध्यान और चिंतन आप जरूर करें। तो आज का वीडियो आपको हमारा कैसा लगा आप कमेंट के माध्यम से जरूर बताएं। आपको अगर हम आज का वीडियो अच्छा लगा तो आप कमेंट करें और लाइक करें और अपने इष्ट मित्रों के साथ जो है हमारे वीडियो को शेयर जरूर करें। और हमें ऐसा भी बताएं कि अभी जो है कुछ त्रुटियां भी हमसे हो रही होंगी तो उन त्रुटियों से भी अवगत कराएं, क्योंकि अभी नया नया चैनल है तो थोड़ा सा अगर कोई त्रुटियां हमसे हो रही हैं तो उन त्रुटियों के बारे में भी आप हमें अवगत करा सकते हैं। तब तक के लिए जय श्री राधे, जय माता दी। माँ भगवती का आशीर्वाद आप सभी पे बना रहे और कृपा दृष्टि बनी रहे। हर हर शंभू।